आज की इस वीडियो में हम BSc third year botany third paper के Question Paper के बारे में देखेंगे। देखिए, हमारे पास एक Question Paper है जो कि 2022 का है। पेपर जो है बॉटनी थर्ड पेपर है और बॉटनी थर्ड पेपर का नाम जो है वह environmental botany and plant pathology है। Plant pathology और Environmental Botany के बारे में आप अच्छे तरीके से जानते होंगे। अगर आप थर्ड ईयर में हैं या फिर थर्ड ईयर में जान, जाने वाले हैं तो आप जानेंगे इसके बारे में अच्छी तरीके से। तो देखिए, ये जो Question Paper होता है, Question Paper में आपके पास जो टाइमिंग रहती है वह तीन घंटे इसमें टाइमिंग रहती है और जो मार्क्स इसके जो रहते हैं वह सेवेंटी फाइव मार्क्स रहते हैं और पेपर जो रहता है वह कुल मिलाकर थ्री सेक्शन में डिवाइड रहता है, चाहे वो बॉटनी का पेपर हो गया या फिर जूलॉजी का पेपर हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि जो बॉटनी थर्ड पेपर है वह थ्री सेक्शन में डिवाइड रहेगा। पहले सेक्शन में आप, आपके सामने जो क्वेश्चन रहेंगे वे वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन रहेंगे और वहीं पर जो सेक्शन बी होगा, सेक्शन बी में आपसे शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसके अलावा जो सेक्शन सी होगा, सेक्शन सी में आपसे लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन से मेरा मतलब यह है कि वहाँ पर आपसे फाइव हंड्रेड वर्ड्स में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वहाँ पर आपको अच्छी तरीके से फिगर वगैरह अच्छे से ड्रॉ करना पड़ेगा। तो आज की इस वीडियो में हम बॉटनी थर्ड पेपर के यानी B.sc third year botany third paper के जो Question Paper है 2022 के, इससे इसको हम कराएंगे। हम आपको बता दें कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी का ये पेपर है और इससे जो क्वेश्चन पैटर्न है इसमें किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं इसको हम आज की इस वीडियो में देखेंगे। और हम आपको यह भी बता दें कि इसके पिछले वीडियोज़ में हमने इसके first paper, botany first paper और बॉटनी सेकंड पेपर के क्वेश्चन को हम पहले ही करा चुके हैं। अगर आप वो वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो आप उसे देख सकते हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं इसे हम एक्सप्लेन करना। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो B.sc 3rd year का बॉटनी थर्ड पेपर है उसका नाम जो है वह environmental botany and plant pathology है। टाइमिंग को हमने अभी आपको बता ही दिया, टाइमिंग यहाँ पर थ्री आवर्स रहेगी और साथ ही साथ इसके जो मैक्सिमम मार्क्स रहेंगे वह सेवेंटी फाइव मार्क्स रहेंगे। और इसके अलावा जो सेक्शन ए रहेगा, सेक्शन ए में आप देख रहे हैं यहाँ पर पहले लिखा गया अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, यानी कि सभी क्वेश्चन को सेक्शन ए के अंतर्गत आपको जितने भी क्वेश्चन हैं सबको अटेम्प्ट करना पड़ेगा। लगभग फिफ्टी वर्ड्स में इसे एक्सप्लेन करना पड़ेगा और जो प्रत्येक यहाँ पर एवरेज जो क्वेश्चन होगा वह वन पॉइंट फाइव मार्क्स का होगा। इस हिसाब से इसमें सेक्शन ए में टेन क्वेश्चन पूछे जाएंगे और टेन क्वेश्चन के आपके फिफ्टीन मार्क्स यहाँ से हो जाएंगे, यानी कि सेक्शन ए जो रहेगा वहाँ पर आपसे फिफ्टीन मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए हम सेक्शन ए के जो क्वेश्चन है उसके बारे में देखते हैं। तो सेक्शन ए में आप देख रहे हैं यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन है रेड रेड डाटा बुक है। रेड डाटा बुक क्या होता है? देखिए, आप जानते हुए भी होंगे कि जो रेड डाटा बुक होता है, एक्चुअली ये कोई बुक नहीं होती। पहले हम आपको स्पष्ट कर दें, या कोई बुक नहीं होती। इसमें इंडेंजर्ड स्पीसीज और इसके अलावा ऐसी स्पीसीज जो पूरी तरीके से एक्सटिंक्ट कर चुकी हैं या फिर पूरी तरीके से विलुप्त हो चुकी हैं, और जो ऐसी स्पीसीज हैं जो कि विलुप्त होने के कगार पर हैं या जो इंडेंजर्ड स्पीसीज जिसे हम बोलते हैं जो विलुप्त होने के कगार पे हैं, इन जो स्पीसीज होती हैं इनका एक हिसाब से डाटा निकाला जाता है कि ये स्पीसीज विलुप्त होने वाली है या ये स्पीसीज विलुप्त होने के कगार पर हैं। तो इस तरीके का स्टेटमेंट यहाँ पर रहता है रेड डाटा बुक के अंतर्गत, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। इसके बाद अलावा जो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, यहाँ पर आई यू सी एन के बारे में यहाँ पर लिखना है। तो I U C N international union of conservation of nature, यानी international union of conservation of nature या कंजर्वेशन का एक मतलब संस्था है, तो इसके बारे में आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। अगला जो क्वेश्चन है माइकोप्लाज्मा से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो माइकोप्लाज्मा के बारे में आप जानते भी होंगे, तो इसे आप दो लगभग फिफ्टी वर्ड में यहाँ पर इसको आप एक्सप्लेन कर देंगे। अगला जो क्वेश्चन इसके बाद है इंडेमिज्म के बारे में पूछा गया है, इंडेमिज्म को यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन है स्केब एंड इको टाइप के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है, जिसे पारिजा पारिस्थितिक बोलते हैं, इसे भी आप एक्सप्लेन कर लेंगे। अगला जो क्वेश्चन है क्रॉप रोटेशन, क्रॉप रोटेशन के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया। तो क्रॉप रोटेशन आप जानते हैं कि इस क्रॉप को एक स्थान मतलब इस तरीके से क्रॉप रोटेशन कराया जाता है, जैसे अगर जिस खेत में आप मटर की फसल लगा लें लगा रहे हैं तो अगली बार उस खेत में आप मटर के अलावा किसी दूसरी फसल को लगाएंगे, और इस तरीके से आप दो साल या एक साल के गैप कर कर वहाँ पर उस फसल को लगाएंगे तो उससे जो फ़ायदा होगा, उपज अच्छी होगी, तो इसे हम क्रॉप रोटेशन बोलते हैं। और इस क्रॉप रोटेशन के बारे में यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर पीडियोजेनेसिस है, इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। देखिए, हम प्रत्येक जो एवरी क्वेश्चन यहाँ पर है इसको हम बिल्कुल डिटेल से नहीं करा सकते, क्योंकि डिटेल से कराएंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। और इसे सिर्फ हमें आपको पेपर के बारे में एक आइडिया देना है कि पेपर किस टाइप का रहता है। इसके अलावा जो इसमें सेक्शन ए में जो अगला जो क्वेश्चन है ईटियोलॉजी है। ईटियोलॉजी क्या होता है? The study of causal organism, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिज्म या ऐसे एजेंट जो कि डिजीज़ को कॉज करते हैं किसी पर्टिकुलर प्लांट या एनिमल में, तो उसे हम ईटियोलॉजी के अंतर्गत पढ़ते हैं। यानी हम बोल सकते हैं the study of causal organism are called as aetiology. तो ईटियोलॉजी के बारे में आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। अगला जो यहाँ पर सोलह वेजिटेशन है, सोलह वेजिटेशन के बारे में यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर है एसिड रेन है। एसिड रेन तो आप जानते ही होंगे कि एसिड रेन जो होती है वह इसमें सल्फर के ऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड एटमॉस्फेयर में डिपॉजिट हो जाते हैं। उसके बाद जब वहाँ से रेन होती है यानी बारिश जब होती है तो वही आपस में मिलकर ज़मीन पर आते हैं, जिससे अगर ये जो रेन यानी कि ये वर्षा की जो पानी होती है या बूंदें जो होती है अगर ह्यूमन के ऊपर पड़ती है तो वहाँ पर फफोले जाते हैं। इसके अलावा अगर किसी प्लांट्स के लीव्स के ऊपर पड़ती है उसका क्लोरोफिल जो रहता है वह डैमेज हो जाता है, डिफरेंट टाइप्स की डिजीज होती है, कुछ चर्म रोग भी इससे होते हैं। तो इस तरीके का इस यहाँ पर स्टेटमेंट आपको इसमें लिखना है। तो यहाँ पर ये जो है सेक्शन ए यहाँ पर समाप्त हो जाता है। एसिड रेन इसमें आप कर लेंगे तो इसके बाद यह सेक्शन ये समाप्त हो जाता है। इसके बाद आता है सेक्शन बी। तो सेक्शन बी को हमने अभी बताया कि देखिए जो सेक्शन ए है, सेक्शन ए है तो सेक्शन ए आपका फिफ्टीन मार्क्स का था और इसके अलावा जो आपका ये सेक्शन बी रहेगा, सेक्शन बी जो रहेगा इसमें आपको सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना पड़ेगा और सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के साथ साथ इसमें जो आप प्रत्येक जो क्वेश्चन रहेगा उसका आंसर आप 200 वर्ड्स में देंगे। कुल मिलाकर यहाँ पर फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो प्रत्येक क्वेश्चन रहेगा वह एट मार्क्स का होगा। इस हिसाब से सेक्शन बी में आपके यहाँ से फोर्टी मार्क्स यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। तो अगर हम सेक्शन बी के जो क्वेश्चन है उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया गया है describe the threat of biodiversity. Biodiversity के द्वारा उत्पन्न होने वाले जो खतरे हैं उनके बारे में यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है। तो आप जानते भी होंगे कि जो इंडिया है, इंडिया की बायोडाइवर्सिटी जो है बहुत ज़्यादा रिच बायोडाइवर्सिटी मानी जाती है। इसके अलावा अगर इसमें जो अथवा कर कर और भी क्वेश्चन दिए गए हैं तो अगला इसमें जो क्वेश्चन है write a note on sustainable management of water. Water के ऊपर जो सस्टेनेबल मैनेजमेंट है उसके ऊपर यहाँ पर आपको शॉर्ट नोट लिखना है। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब यह होता है कि प्रकृति के द्वारा जो भी चीज़ें हमें मिल रही हैं यानी नेचर के द्वारा जो भी चीज़ें हमें मिल रही हैं उसका हम इस तरीके से यूज करें कि आने वाली जो जनरेशन है उसको किसी भी प्रकार का खतरों का सामना ना करना पड़े इन चीज़ों से। यानी कि जैसे वाटर है या फिर अदर जो सोर्सेज है उसका हम इस तरीके से यूज करें कि उसका बैलेंस जो है वो अर्थ पर बराबर बना रहे और इससे जो आने वाली जो फ्यूचर की जनरेशन जनरेशन है उन्हें किसी भी प्रकार का कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े। तो इस तरीके का कॉन्सेप्ट सस्टेनेबल मैनेजमेंट का है, तो इसे आप पर यहाँ पर आप इसे अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। इसके बाद इसमें जो अगला क्वेश्चन है discuss the effect of radioactive pollution, यानी कि रेडियो एक्टिव जो पॉल्यूशन है, जानते हैं अल्फा बीटा गामा ये सब जो इफेक्टिव रेडियो एक्टिव जो पॉल्यूशन, इसके ऊपर आपको यहाँ पर थोड़ा ब्रीफ में यहाँ पर आपको डिस्कशन इसमें करना है। इसके अलावा इसमें और कर कर और भी दिया गया है describe briefly about red rot of sugar cane. इसके अलावा अगर आप इस क्वेश्चन को नहीं करते हैं तो अथवा कर कर यहाँ पर दिया गया है तो आप red rot of sugar cane के ऊपर यहाँ पर अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं विथ फिगर। तो रेड रॉट शुगर केन को बारे में आप जानते होंगे, यहाँ पर कोलेटोट्राइकम फाल्केटम नाम का एक फंगस होता है, तो इसमें इसका मेजर बहुत ज़्यादा रोल होता है और जो शुगर केन है उसे सैक्रम ऑफिसिनल बोल ऑफिसिनेरम बोलते हैं। तो इस तरीके का यहाँ पर कुछ कॉन्सेप्ट है, तो इसे आप एक्सप्लेन करेंगे। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है discuss the main characteristic of population dynamics, यानी कि जो कैरेक्टरिस्टिक है जन पॉपुलेशन के डायनेमिक्स के ऊपर यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसे आप एक्सप्लेन कर सकते हैं।
और करके इसमें और भी चीज़ें दी गई हैं। और करके इसमें जैसे अगर आप इसको नहीं करते हैं तो इस और का अथवा करके यहाँ पर दिया गया है पोटैटो स्कैब डिजीज़ के ऊपर आपको यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। इसके अलावा और भी यहाँ पर दूसरा जो है ओजोन डिप्लीशन है। तो पोटैटो स्कैब डिजीज़ को आप जानते हुए फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस यहाँ पर कुछ यहाँ पर डिजीज़ यहाँ पर लगती है फंगल डिजीज़, तो इसके बारे में आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगला जो इसके बाद इसमें यहाँ पर है डिफ्रेंशिएट बिटवीन द फॉलोइंग, इसको आपको एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट करना है। जैसे डिफॉरेस्टेशन और डिजर्टिफिकेशन में क्या अंतर है। Deforestation means cutting of the tree, यानी कि फॉरेस्ट या फॉरेस्ट या जो जंगल है इनको कट कर देना डिफॉरेस्टेशन कहलाता है। और डिजर्टिफिकेशन आप जानते हैं डिजर्ट यानी कि ऐसा एरिया जहाँ रेगिस्तान से रिलेटेड यहाँ पर वर्ड है, तो डिजर्टिफिकेशन का मतलब यहाँ पर साफ है कि डिजर्ट यानी कि ऐसे एरिया जहाँ पर डिजर्ट पाए जाते हैं, तो यहाँ पर आपको इसके बारे में एक्सप्लेन करना है। अगला जो क्वेश्चन जैसे यहाँ पर है endangered and extinct species. Endangered species आप जानते भी होंगे कि इंडेंजर्ड स्पीसीज ऐसी इंडेंजर्ड स्पीसीज होती हैं कि ऐसी स्पीसीज जो आने वाले फ्यूचर में आने वाली जनरेशन में जिनकी संख्या बहुत कम हो रही है और आने वाले कल में ये विलुप्त हो जाएंगी, यानी कि विलुप्त होने के कगार पर हैं, तो उसे हम इंडेंजर्ड स्पीसीज बोलते हैं। और इसके अलावा जो एक्सटिंक्ट स्पीसीज होती हैं ये पूरी तरीके से विलुप्त हो चुकी हैं। इस जो पृथ्वी है पृथ्वी पर उनका कोई भी प्राणी या कोई भी स्पीसीज इस पृथ्वी पर नहीं पाया जाता, पूरी तरीके से पृथ्वी से इनका विनाश हो चुका है। तो इस तरीके की जो स्पीसीज है वह एक्सटिंक्ट स्पीसीज के अंतर्गत आती हैं। सी इसमें दिया गया है हाइड्रोस्फीयर एंड एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर को आप जानते ही हैं, हाइड्रोस्फीयर, तो इन दोनों को आप डिफ्रेंशिएट करते कर सकते हैं। अगला जो इसमें डी दिया गया है B O D and C O D। तो बी ओ डी का मतलब होता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड और सी ओ डी का मतलब होता है यहाँ पर फुल फॉर्म जो इसकी है केमिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो इसे आप इसे एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट कर कर दो चार लाइन यहाँ पर आप अच्छे से यहाँ पर लिख देंगे, तो इस यहाँ पर जो है ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा और करके इसमें और भी दिया गया है various tract employed in forest management. Forest management के ऊपर जो डिफरेंट टाइप के एम्प्लॉयड हैं इसके ऊपर यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। इसके बाद जो अगला इसमें बी जो दिया गया है effect of increasing C O two यानी carbon dioxide concentration on climate, यानी कि जो दिन प्रतिदिन एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज जो बढ़ रहा है इसके ऊपर आपके इसको आपको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करना है कि इसका इफेक्ट क्या होगा। इस मतलब आप कार्बन डाइऑक्साइड लगातार बढ़ रही है तो इससे क्या होगा। जैसे आप जानते हैं ग्लोबल वार्मिंग होगी और इस और भी डिफरेंट जो ग्लेशियर हो पिघल जाएंगे, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर यहाँ से हो जाएंगी। इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है डिफ्रेंशिएट बिटवीन द फॉलोइंग, एक दूसरे से यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करना है। सिक्स क्वेश्चन जो यहाँ पर दिया गया है डिफ्रेंशिएट बिटवीन द फॉलोइंग, तो यहाँ पर जो पहला जैसे एक जो दिया गया है national park and sanctuaries, national park और सेंचुरीज में आपको अंतर स्थापित करना है कि एक नेशनल पार्क क्या होते हैं और सेंचुरीज क्या होती है। तो नेशनल पार्क में आप जानते हैं फ्लोरा और फाना का कंजर्वेशन किया जाता है लेकिन जो सेंचुरीज होती है, सेंचुरीज में, सेंचुरी देखिए नेशनल पार्क जो होते हैं, नेशनल पार्क में आपके जो फ्लोरा और फाना होते हैं वो सभी स्पीसीज का वहाँ पर कंजर्वेशन किया जाता है, प्रोटेक्ट किया जाता है। लेकिन सेंचुरीज जो होती हैं वहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर कोई एक स्पीसीज का वहाँ पर कंजर्वेशन किया जाता है। तो ये एक सीधा सा यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन है। अगला जो इसमें दिया गया पैंडेमिक और एंडेमिक का मतलब क्या होता है, तो आप एंडेमिक और पैंडेमिक ये सब डिजीज हैं, यानी कि एक तरीके की महामारी टाइप की हैं, तो इसे आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगला जो यहाँ पर दिया गया है स्कैब एंड कैंकर। स्कैब और कैंकर, कैंकर जो होता है साइट्रस कैंकर, जैसे ये सब नींबू वगैरह में अक्सर होता है। स्कैब जैसे पोटैटो स्कोप, तो पोटैटो वगैरह में स्कैब पाए जाते हैं, तो इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगला जो दिया गया है यहाँ पर D blight and red rot. Blight red blight of potato आप जानते हैं आलू में झुलसा रोग जो लगता है, तो फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस जो है इसके द्वारा लगता है, यानी जिसे हिंदी में आलू आलू में झुलसा रोग बोलते हैं, या ठंडक के समय में जब एटमॉस्फेयर में ह्यूमस की मात्रा यानी कि जब नमी बहुत ज़्यादा रहती है तो यह एक एक स्थान से दूसरे स्थान में आराम से यह फैल सकता है। और इसके अलावा जो रेड रॉट होता है, रेड रॉट या शुगर केन में होता है, या इसकी वजह से जो रेड के रेड रॉट हो जाते हैं, यानी स्टेम जो रहता है शुगर केन में जो स्टेम का पोर्शन होता है उसमें रेड स्पॉट आ जाते हैं, और इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल पैथोजन है वह कोलेटोट्राइकम फॉल्केटम है, जिसके द्वारा इस इन इन सब चीज़ों को रिस्पॉन्स किया जाता है। पहले इन्फेक्शन जो होता है वह पत्तियों में होता है, शुगर केन की पत्तियों में होता है, बाद में यह इन्फेक्शन स्टेम के पोर्शन में चला जाता है। अक्सर आप गन्ने को जब देखते होंगे, तोड़ते होंगे, तो वहाँ उसमें से रेड कलर के स्पॉट आते हैं, वहाँ का जो शुगर कंटेंट रहता है वो पूरी तरीके से ख़राब भी हो जाता है। तो इस तरीके का कुछ वहाँ पर कॉन्सेप्ट है, तो यहाँ से ये कंप्लीट हो जाता है, इसको आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। इसके बाद इसमें और करके अथवा कर कर दिया गया है, तो अगर आप उसको नहीं एक्सप्लेन कर सकते तो इसको कर सकते हैं। Write short note on following, following के ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखना है। इसमें शॉर्ट नोट आपको जैसे germ plasm conservation, germ plasm conservation के ऊपर यहाँ पर शॉर्ट नोट पूछा गया है। तो शॉर्ट नोट या जर्म प्लाज्म क्या होते हैं, जिसमें जैसे जो प्लांट के जर्म प्लाज्म वगैरह इसको यहाँ पर कंजर्व करके रखा जाता है फॉर द फ्यूचर यूज. इसके अलावा अगला जो दिया गया बी वाला, इसमें जो है value of biological diversity in food and ecological security, इसके ऊपर आपको शॉर्ट नोट पूछा गया है। तो यहाँ पर आपका ये जो सेक्शन बी है यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। सेक्शन बी को कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर आप इसके बाद जो आता है आपको सेक्शन सी कंप्लीट करना होता है। तो सेक्शन सी में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट ना कर कर सिर्फ ओनली टू क्वेश्चन को यहाँ पर आपको अटेम्प्ट करना है। यहाँ पर लिखा गया है नोट में अटेम्प्ट यानी टू क्वेश्चन, यहाँ पर टू क्वेश्चन को सिर्फ अटेम्प्ट करना है और जो प्रत्येक क्वेश्चन रहेगा वहाँ पर आपको फाइव वर्ड्स में यानी कि 500 वर्ड्स में, सॉरी 500 वर्ड्स में यहाँ पर आपको इसको एक्सप्लेन एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो 500 वर्ड्स में आप जानते हैं कि अच्छी तरीके से फिगर वगैरह यहाँ पर ड्रा करना पड़ेगा, तब जाकर पूरे मार्क्स यहाँ से मिलेंगे। तो चलिए हम देखते हैं इसमें क्या क्या क्वेश्चन दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख भी रहे होंगे कि यहाँ पर टेन इंटू टू का रेशियो, यानी कि यहाँ पर टू क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और टू क्वेश्चन जब पूछे जाएंगे तो यहाँ पर प्रत्येक जो क्वेश्चन होगा वह टेन मार्क्स का होगा। इस हिसाब से यहाँ पर सेक्शन सी में आपसे ट्वेंटी मार्क्स आपके यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे।
तो यहाँ पर ये जो सेक्शन ए था वह फिफ्टीन मार्क्स का था, इसके अलावा जो सेक्शन बी था वह फोर्टी मार्क्स का था और यहाँ पर जो आपका सेक्शन सी है वह ट्वेंटी मार्क्स का। इस हिसाब से आपके यहाँ पर सेवेंटी फाइव मार्क्स जो है वो कंप्लीट हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो सेक्शन सी में जो क्वेश्चन दिए गए हैं, हालांकि इसमें सिर्फ दो ही क्वेश्चन करने हैं, यानी कि दो क्वेश्चन सिर्फ आपको यहाँ पर करने हैं। तो इसमें जो क्वेश्चन दिया गया है इसमें जैसे है discuss the detail in the source effect and causes of thermal and noise pollution. Thermal pollution and noise pollution के ऊपर आपको यहाँ पर खूब ब्रीफली से यहाँ पर खूब अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। नॉइज पॉल्यूशन क्या होता है, थर्मल पॉल्यूशन, थर्मल पॉल्यूशन की यानी कि आप समझ सकते हैं कि ऐसा पॉल्यूशन जिस हीट के द्वारा अगर पॉल्यूशन हो, भाप के द्वारा पॉल्यूशन हो, तो उसे हम थर्मल पॉल्यूशन बोलते हैं। ऐसा आप जानते हैं जैसे यहाँ पर बिजली वगैरह बनती है, वहाँ पर वाटर को बहुत ज़्यादा हीट अप किया जाता है। हीट अप करने के बाद किसी वहाँ पर नेचुरल रिसोर्स जो पॉन्ड वगैरह या कोई कैनाल वगैरह है, तो हॉट वाटर को किसी ऐसे रिसोर्सेज पर या नदी वगैरह है तो वहाँ पर इसको डाला जाता है। इससे बहुत तेज़ी से हीट जनरेट होती है, तो वहाँ पर उसे थर्मल पॉल्यूशन बोलते हैं। और नॉइज़ पॉल्यूशन तो आप जानते होंगे कि आजकल जितने भी इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाते हैं, चाहे वो ऑटोमोबाइल से हो गए या फिर जितने भी इंस्ट्रूमेंट इलेक्ट्रिकल हो गए, इस सबसे नॉइज़ पॉल्यूशन कहीं ना कहीं होता है। तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से इसको एक्सप्लेन करना है। अगला जो क्वेश्चन है, write a detail on the following. Following यहाँ पर जो इसे टाइप्स ऑफ सॉइल, सॉइल के कितनी टाइप्स की होती हैं, इनके ऊपर आपको यहाँ पर शॉर्ट नोट अच्छे से लिखना है। अगला जो इसे बी में जो दिया गया है energy resources in India, India में जो एनर्जी रिसोर्सेज हैं उसके ऊपर यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, describe the symptoms, aetiology and control of the following. जैसे लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो, यहाँ पर इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, इसमें कौन सा पैथोजन लगता है, पैथोजन को हमने बता दिया फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस इसमें लगता है लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो में। और इसकी कंट्रोल मेथड क्या है, कंट्रोल मेथड में आप जान लीजिए कि इसमें जितने भी फंजीसाइड्स का यूज कर सकते हैं, बोर्डेक्स मिक्सचर वगैरह, तो इस या इसमें कामयाब होगा। तो इसके ऊपर हम वीडियोज बहुत पहले ही बना चुके हैं, तो अगर आप देखें नहीं तो आप देख भी सकते हैं, चैनल के अंदर जाकर प्लेलिस्ट मिल जाएगी इसकी आपको। इसके अलावा जो अगला है मोज़ेक डिजीज़ क्या होती है, यानी कि टोबैको मोज़ेक डिजीज़ के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर आप इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन इसके बाद है, define plant indicators, give suitable example, discuss how these may be used in monitoring the state of environment. इसके ऊपर आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। हालांकि इसमें सिर्फ दो ही क्वेश्चन आपको करने हैं, सिर्फ दो ही क्वेश्चन को करने हैं। जो भी क्वेश्चन आप करेंगे बहुत अच्छे से करेंगे। अगला जो क्वेश्चन और इसमें दिया गया है, what are the aims of principle of IPM and describe the role of IPM in pest control. तो आईपीएम को हम बता दें, इसे इसका जो फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट होता है। इस पेस्ट जो के ऊपर यहाँ पर अच्छी तरीके से आपको एक्सप्लेन करना है, लिखना है। तो इस तरीके से आपका सेक्शन सी यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। सेक्शन सी में आपके, आपको सिर्फ टू ही क्वेश्चन करने पड़ते हैं, बाकी जो सेक्शन ए रहता है और सेक्शन बी रहता है उसमें जितने भी क्वेश्चन रहते हैं सबको आपको अटेम्प्ट करना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो कुछ इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें।